राधे राधे, जैसरी श्याम, राधे रुकमन की रोसोई में मैं राजे शुरी धादीच आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे फूल गोबी के पराटे जिसको हम सर्व करेंगे दही, चटनी और आमले की लौंजी के साथ में और ये पराटे मैं आपको इस तरीके से बताऊंगी कि ये बिल्कुल भी फटेंगे नहीं और देखिए, स्टफिंग भी कितनी बढ़िया से चारो तरप से लग रही है एकदम और इसको उपर रखेंगे मक्षन और मक्षन और चटनी के साथ में इसको खाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाले ये देखिए तो आ रहा है ना आपके भी मुमे पानी तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं तो देखिए, इसके लिए मैंने यहाँ पर ये दो कप आटा ले लिया है और इसमें डाल दिया है स्वादा नुसार नमक अब इसका हम बिलकुल सौफ्ट डो बना के त्यार करेंगे और आप चाहें तो इसमें ओइल भी इसमें डाल सकते हैं पर मैं नहीं डालूँगी आप चाहें तो इसमें एक चमच ओईल डाल दीजिए और फिर देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालते वे इसका बिल्कुल एकदम सॉफ्ट और लचिला सा डो बनाके हमको तयार करना है अगर पराठी का डो थोड़ा सा लचिला होता है न इस तरीके से तो पराठी के स्टफिंग बाहर नहीं आती है यह आपका पहला टीप है तो जो आटा लगा है वो बहुती लचिला सा और सॉफ्ट लगा है उपर से थोड़ा सा इस पे घीया ओल का हाथ लगा के इसको रख दीजिए रेस्ट के लिए और तब तक कर लेते हैं हमारी दूसरी तयारी तो देखिए मैंने यहाँ पर यह फूल को भी ले लिया अच्छे से पानी से वाश करने के बाद में पूरा पानी इसका मैंने सुखा लिया है फिर या तो आप इसको इस तरह से ग्रेटर से कस लीजिए जो मीडियम वाला होता है न उससे कस येगा इस तरीके से पर मैं इसको ग्रेटर से नहीं करूँगी मैं जो यह चोपर आता है न इसके अंदर इनको डाल दूँगी इससे काम भी फटा-फट से हो जाता है और बस चोपर में डाल के इनको हम अच्छे से चोप कर लेंगे तो यह देखिए और बहुत ही जल्दी से इसमें अच्छे से हमारी फूल गोबी बिल्कुल तयार हो जाएगी तो यह देखिए तो हमारी फूल गोबी तयार हो चुकी है इसी तरीके से मैं सारी फूल गोबी को चोप में chop कर लूँगी और बहुत ही बड़िया से एकदम ready हो गई है हमारी फूल गोभी इसमें time भी थोड़ा सा कम लगता है पर आप चाहें तो greater से भी कर सकते हैं इस काम को और फिर देखिए सारी फूल गोभी होने के बाद में आप चाहें तो किसी कपड़े में इसको डाल कर इस गींग डाल देंगे इसमें one fourth teaspoon और आधा चम्मच डाल देते हैं इसमें सौफ और आधा चम्मच ही मैं इसमें डाल दूँगी अजवाइन अजवाइन को थोड़ा सा मैं crush करके डाल दूँगी आप चाहें तो oil में तो ऐसे भी डाल सकते हैं पर इससे और भी बढ़िया flavor हुआ अधरक और फिर मैंने इसमें डाल दिये थोड़ी सी हरी मिर्ची मैंने वीडियो की speed को थोड़ा सा बढ़ा दिया है ताकि time थोड़ा कम लगे वड़ना वीडियो काफी लंबा हो जाता क्योंकि हम इसमें चटनी भी बनाना सीखेंगे और फिर जो हमारी फूलगों भी जो है इसके अंदर डाल दीजिए और गेस की flame को आप इस समय मीडियम रखिएगा और बस इसको थोड़ा सा इस तरह से चला लीजिए ताकि जो फूलगों का moisture है वो निकल जाए हमको इसको इतना भी नहीं पकाना है कि हमारी फूलगों भी बिल्कुल soft हो जाए वरना पराथ मैंने नमक डाल दिया है साधा नमक और आधा चमच मैं इसमें डाल दूँगी काला नमक तो नमक डालने से क्या है नमक भी जो अपना पानी छोड़ेंगे न वो भी इसके अंदर पूरा सूख जाएगा तो हमारी stuffing बहुत ही बढ़िया बनेगी पहला तो क्याता है कि आटा ह हमारा बिल्कुल लचिला होना चाहिए दूसरा क्या है stuffing में अगर थोड़ा सा भी moisture रहता है न तो वो भी पराठे के बीच में से निकलने लगती है तो हमारी stuffing एकदम सूखी सूखी और बढ़िया होनी चाहिए तो बस इसको मैं चला लूँगी फिर से यहाँ पर 2-3 मिनिट के लिए तो जो इसने पानी छोड़ा है नमक ने अपना वो भी पूरा नमक का पानी इसमें सूख जाएगा तो इसको भी आप चला लीजिए 2-3 मिनिट इस तरह से और गेस की फ्लेम को slow to medium रखिएगा बिल्कुल तो देखिए मैंने इसको चला लिया है अब जो बाकी के जो चमच मैंने इसमें डाल दिया है लाल मिर्ची का पाउडर अच्छे से इनको भी मिक्स करते हैं ये बार बार आप और बस इसको मिक्स करने के बाद में फिर हम इसमें बागी के मसाले डाल लेते हैं हमारे तो मैं इसमें डालूँगी धनिया पाउडर मैंने डेर चमच ये ध बहुत अच्छा आता है और बस इसको अच्छे से mix कर दीजिए फिर से और गेस की flame को slow to medium ही रखिएगा वरना गोभी जो है वो ज्यादा पक जाएगी तो वो बढ़िया नहीं लगेगी बिल्कुल भी हलका सा crunchy नैस रहना चाहिए हमारी गोभी में तो खूब सारा हरदिनी की मैंने पत्ति डाल दीए इसके अंदर और बस इसको mix कर दीजिए गेस की flame को बंद करके stuffing को कर लीजिए बिल्कुल थंडा इसको किसी plate में निकाल दीजिए तो इस्टेफिंग जब बिल्कुल हमारी थंडी हो जाएगी न तब भी वो पराठे के बीच में से नहीं निकलती है तो इसको बहुत ही अच्छे से थंडा करना है फिर देखिए मैं आपको बता रही हूँ खट्टी मिठी चटनी हम काचरी की चटनी बनाएंगे यह पाउडर आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा या किसी शौप पे भी मिल जाता है तो मैंने इसमें तीन चमच काचरी का पाउडर यह ले लिए है और आप चाहें तो जो काचरी मार्केट में आती है उसको भी सुखा कर पीस कर इसका पाउडर बना सकते हैं तो तीन चमच यह लेने के बाद में मैं डाल दूँगी इसमें एक से सवा चमच लाल मिची का पाउडर और जो बाकी के मसाले हैं यह अपने टेस्ट के अकोर्डिंग आप कम जादा कर सकते हैं और फिर मैं दो चमच इसमें डाल दूँगी धनिया पाउडर और आधा चमच मैं इसमें डाल देती हूँ हल्दी का पाउडर और बस स्वादा नुसार इसमें नमक डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे तो टेस्ट के अकोर्डिंग मैंने इसमें नमक डाल दिये अब सारे मसालों को बहुती बढ़िया से पहले मिक्स कर लीजिए और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डालते वे आप इसके अंदर इसको एक बैटर बना कर तयार कर लीजिए अब अगर आपको इसमें लैसून डालना होना तो आप क्या कीजिए 10-15 लैसून की कलिया लीजिए और कूट कर वो भी इसके अंदर इसी समय डाल दीजिए पर मैं बिना लैसून की बनाऊंगी इसको वैसे भी मैं तो लैसून प्याज अपनी राधार उक्मन की रसोई में यूज नहीं करती हूँ और बस अच्छे से इसको mix कर लीजिए और इस तरह से आप चटनी का बैटर बना कर रख लीजिए यह थोड़ा सा पानी मैं इसमें ओर डाल दूँगी ताकि जब इसको डालेंगे उस समय हम mix करके फिर इसको oil के अंदर डाल देंगे तो बस इसको रख देते हैं अब मैंने ले लिए एक छोटी सी कड़ाई, इसमें डाल देते हैं हम ओईल, तो मैं एक बड़ा चमच भरके पूरा इसमें ओईल कर डालूँगी, चटनी में जब इस तरह से हम चटनी को फ्राई करते हैं तो थोड़ा सा ओईल जादा ही जाता है, उससे हमारी चटनी भी खरा जीरा, अब अगर आप चाहते हैं तो लेसुन की कलिया इस समय भी इसमें डाल सकते हैं, 10-15 लेसुन की कलियों को आप बारिक बारिक बिल्कुल कट कर लिजिए और वो इसमें इस समय डाल दीजिए, आप चाहें तो लेसुन इसमें डाल लिए या पहले भी आप कूट कर डा अच्छे से हमारा जीरा क्रेकल हो गया है ओइल भी हमारा बहुत ही अच्छे से गरम था और बस अब मैंने आपको बता दिया आप चाहें तो पहले इसमें लैसुन डाल दीजिए या फिर आप पेश्ट में भी लैसुन पीसकर डाल सकते हैं या आप उइल में डाल लिए या फिर आप बीन लैसुन के बनाये इसको बहुत टेस्टी बनती है यह चटनी और बस यह हमारा सारा पेश्ट इसके अंदर डाल देते हैं और अच्छे से फिर इसको हम मिक्स कर देंगे तो अच्छे से इसको mix कर दीजिए oil के अंदर थोड़ा सा पानी इसके अंदर हम डाल देते हैं फिर से जो हमारा प्याला था हमारा बैटर वाला उसी को हम साफ करके थोड़ा सा पानी इसके अंदर डाल देंगे क्योंकि पकते समय भी इसमें पानी की जुरत पड़ेगी ताकि हमारे मसाले और काचरी बहुत ही अच्छे से पक कर तयार हो जाएं तो बस इस पानी को भी इसमें मिक्स कर देते हैं तो ये देखिए बस अब इसको हम क्या करेंगे गेस की फ्लेम को आप मेडियम टू स्लो कर दीजिए और इसको ढख कर छोड़ दीजिए बहुत ही अच्छे से पकने के लिए ताकि हमारे मसाले, काचरी बगरा जो भी है वो बहुत ही अच्छे से पक कर तयार हो जाएं तो जब तक ओईल हमारा सेपरेट हुआ हमने इसको पका लिया है, देखिए बहुत ही बड़िया तरीके से तो देखिए हमारी चटनी एक बार तो ये बिल्कुल तयार हो चुकी है अब अगर आप चाहते हैं इसी तरह से खाना तो आप इस तरह से भी इसको एंजोई कर सकते हैं पर मैं इसको खटा मिठा बनाऊंगी तो मैं थोड़ा सा इसमें डाल दूँगी गुड़ अगर आप लैसुन डाल के बना रहे हैं तो आप वैसे भी बना सकते हैं बहुत टेस्टी लगेगी और लैसुन डालने पर भी आप मिठा डाल सकते हैं इसके अंदर बहुत टेस्टी लगती है वो चटनी भी पर मैं इसको इसी तरह से बना रहे हूं और खटा मिठा बना रहे हूं तो मैंने इसमें गुड़ डाल दिया है फिर से इसको एक बार ढखकर छोड़ देते हैं ताकि जो गुड़ है अच्छे से पक जाए इसके अंदर melt हो जाए बढ़िया से और हमारी चटनी बिल्कुल बढ़िया से बनकर तयार हो जाए तो लीजिए हमारी जो चटनी है वो बहुत ही अच्छे से पक कर तयार हो चुकी है तो यह देखिए यह काच्री की चटनी आप रख सकते हैं बना के आराम से और इसको आप 10 दिन तक फ्रीज में भी रख लेंगे और एंज्योई करेंगे तो यह बिल्कुल भी खराब नहीं होती है काच्री की चटनी तो बस इसको ढखकर साइड कर देते हैं फिर देखिए ज कितना लचिला है हमारा यह आठा बस इसमें से हम बड़ा सा एक पेडा तोड़ लेते हैं स्टफिंग के लिए आप जो रोटी बनाते न उससे थोड़ा सा बड़ा ही साइज का पेडा तो थोड़ा सा पराथा बनता है तो अच्छा लगता है वह पराथा तो बस अब क्या की सूखे आटे के अंदर इस तरह से इसको पहले प्रेस कर लीजिए, अच्छे से चारो तरफ से, और फिर देखिए इस तरीके से आप इसको अंगुठे से प्रेस करते वे कटोरी नुमाइक शेप दीजिए, इससे क्या होगा, कॉनर्स जो है वो पतले-पतले एकदम इसके उप देती हूं बीच के अंदर, बस इस तरह से लगा दीजिए बीच में, अब जो हमारी स्टफिंग थी, वो इसमें डाल देते हैं, खूब सारी स्टफ पराठ है, तो स्टफिंग बहुत ही अच्छे से भरिएगा इसमें, और बस इस तरह से कॉनर्स को उठाते वे इसको आप अच्छे से पूरा पैक कर दीजिएगा, मैंने पहले भी आपको काफी पराठे बताएं हैं, आलू के पराठे भी सिखाएं, वो मैंने आपको इसी तरह से सिखाएं, कि स्टफिंग आप इस तरह से भरेंगे, तो स्टफिंग बिल्कुल भी बाहर नहीं आती है, और बेलने क पैल जाती है, अगर आप सीधा इसके ओपर बेलन लगा कि इसको बेलने लगेंगे, तो या तो क्या होगा, वो बीच में हिस्सा छोड़ देती है, स्टफिंग और करनल जाती है, या आपका पराठा फूट जाता है, और स्टफिंग सारी बाहर निकल जाती है तो आप ऐसा क इस तरीके से बनाएए आपके पराठे बहुत ही अच्छे से बनेंगे, कभी भी वो पराठे आपके फटेंगे नहीं, बस आपका जो आटा है वो एकदम सौफ्ट होना चाहिए, अगर आटा आपका कड़क हुआ, इस्टफिंग में आपके थोड़ा सा भी मौिस्चर हुआ औ तो फिर तो आपका पराठा फटेगा ही, तो बस इस तरीके से पराठे को बेलिए, एक कौर्णर से बेलिए और दूसरे कौर्णर के अंदर उसको इस तरह से बेलते वे, बेलन को लेते जाएए, तो बस हमारा पराठा बनके तयार हो चुक है, तो ये लीजिए, हमारा आप देखिएगा कितना फूला फूला और कितना बढ़िया बनके तियार होगा और बस उपर के लिए जब सूख गई थी थोड़ी सी तब मैंने इस पर पलट दिया और इस तरफ भी मैंने इस पर ओल वगरा नहीं लगाया अभी और अब मैं इसको फिर से पलट दूगी और अ तो देखिए हमारा पराठा कितना फूल कर तयार हो चुका है बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे कचोरी बना रहे है यह देखिए तो आप इस ट्रिक से बनाएंगे ना जो हिस्सा चकले की तरफ होता है ना नीचे की तरफ उसको हमेशा उपर की तरफ रखना चाहिए और जो उपर वाला हिस्सा है उसको रखिए आप नीचे की तरफ सिंपल पराठे भी आप बना रहे होने फिर भी आप इसी तरह से बनाएंगे उनको भी तो आपका पराठा बहुत ही अच्छे से फूल कर और बहुत ही बढ़िया सोफ्ट पराठा बनके तयार होगा तो देखिए हम कभी मेडियम और कभी हाई करते जाएगा वो आपके उपर है बस पराठा आपका जलना नहीं चाहिए और देखिए कितना बढ़िया पराठा फूल रहे एकदम कचोरी की तरह है और कितना करारा सीखा है बस इस तरह से करारे कराठे पराठे ओ गर्मा गर्म और सर्धी का टा यह देखिए स्टफिंग बिलकुल इवली पूरे पराठे में एकदम एक जैसी फैली है चारो तरब से तो बस इस तरह से आप पूरे पराठे बना के तयार कर लीजिए गर्मा गर्म पराठे और खाने वाली की थाली में ही जाए तो उसकी तो बात ही अलग है बिलकुल और गर्मा गर्म पराठे के ओपर रख दीजिए आप थोड़ा सा मखन बटर जो भी आप रखना चाहें और साथ में रख दीजिए आप दही और काचरी की चटनी जो हमने अभी बनाई है और मैंने रख दिये थोड़ी सी आमले की लॉंजी इसका भी वीडियो मेरे चैनल पर है पहले से ही उसका लिंक में आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में आप जरूर से जाके चेक कीजिएगा तो लीजिए तैयार है आपके लिए ये फूल गोभी के गर्मा गर्म पराठे और काचरी की चटनी आप भी इनको जरूर से बनाईएगा और मेरी रेसिपी आपको